हेलो दोस्तों आज बैंगलोर अच्छा गया मतलब फर्स्ट चार रेस टोटल आ गए थी और फिप्ट रेस आउट हो गया और शिक्स रेस आया सेवन रेस हो गया अवरल अच्छा रेस रहा प्रोफिटेड है प्रोफिट हुआ है थोड़ा साज में डिस्टब था तो अवरल क not अवरु कि तो चलिए बात करता है कल के कि बैकल बैंगलोर है 18 जून 2030 मतलब थोड़ा सा 50 50 है फिइवरेट होंगी और फिए सब्सक्राइए चांस है जिसद्ार के बना हुआ है तो चलिए बात करते है कल में के और आज एक साब और आग सथा कमेंड किया था कि सर आप 2 गु बूलूंगा कि अब मैंने इसलिए बोला था कि यार अभी वो रेस नहीं हुआ है कि आप मेरे उस ट्रिक को फोलो करो अभी दो-तिन दिन ही तो हो रहे हैं अब उसमें से अगर हम थोड़ा थोड़ा करेंगे तो अपना घर भी नहीं चलेगा तो इसलिए थोड़ा ज्यादा र इस टारगेट को फोलो नहीं कर सकते तो इसलिए मैक्सिम्म रेस खेलना पड़ रहा है क्योंकि अगर हम डेली दो-तिन अजर करने लगेंगे तो फिर चार दिन छुटी है तो प्रॉब्लम हो जाएगी तो इसलिए मैं भी मैक्सिम्म रेस खेलने के कोशिश कर रहा हूं तो कि आप वह उसी तरह से करते रहे है जब सीजन कंटीनिव हो जाएगा तो दो गोड़े खेलने में मजाएगा क्योंकि डेली देली देश होंगी अब क्या तीन झानी तो अब थोड़ा से पैसा नहीं बनेगा तो फूड़ा खर्चा भी चलनी पाएगा तो अभी अपने सबसे के लिए मैं मैं भी उसी को फोलो करूंगा लेकिन अभी नहीं करूंगा क्योंकि अभी मुझे कुछ थोड़ा सा ज्यादा चाहिए होता है तो अब अपने हिसाब से करते रही है तो चलिए बात करते हैं कल के बैंगलोर की रेस की फर्स्टेस दा मैदान प्लेट बारसमटे की रेस है एह हैंडीके पर ऑस्टेट जीरो टू टर्टीवाइब क्लास प्वाइब की रेस शिक्स यरोल्ड एंड ओवर वन थर्टी कोई रेस है यहां पर नो गोड़े हैं मुझे दो गोड़े पसंद है एक होस्ट नूमबर थ्री एन बलान जोकी क्रितिश भागत और दूसरा गोड़ा है होस्ट नूमबर पोर जर्सी लेजेंड जोकी एन अरविंद कुमार अगर अब यह देखोगे देखो एक नमबर मुझे नहीं पसंद है अब रेस तो कुछ भी हो सकता है क्लास वाइव रेस है लेकिन मैं जो हंडीकेपिंग निकाला हूं तो मेरे हंडीकेपिंग यह दोनों गोड़े बन रहे हैं मुझे एक नमबर नहीं पसंद किसी भी इंगल में म मुझे नहीं गोड़ा समझ में आ रहा है अब बाकी रेस से कुछ भी हो सकता है एक तो टॉप वेट है और यह जोकी मुझे समझ नहीं आ रहा है यह रामों दो नमबर नहीं पसंद लोर वेट का गोड़ा है 400 की नीचे बिलकुल नहीं पसंद लास्टन अच्छा था लेकिन फिर भी नहीं पसंद मैं 400 की नीचे के घोड़े को कंसिडर ही नहीं करता हूँ मुझे तीन नमबर अच्छा लग रहा है अगर आप देखोगे यह 107 रेस में पांचवा लगा है उस दिन इम्रान कान बैटा था अगर आपको याद होगा उस दिन यह ओड़ा बहुत प्लेस लगे थी लेकिन उस दिन इआउट हो किया था और यह 4 नमबर इसी के साथ दो रेस में भागा हुआ है 162 रेस में 4 नमबर पांचवा लगा है और 3 नमबर 162 में साथ लगा है लेम हुआ था और 63 रेस में देखोगे तो तीन नमबर छटा लगा है और चार नमबर आठवा लगा है अभी क्या हुआ है क्रितिस भगत का एलाउंस का बेनिफिट हो रहा है इसको इसलिए क्रितिस भगत बैठा है और क्रितिस भगत एक बार इसको चला भी चुका है अगर आप एक रेस देखोगे तो तो हैंडिकैपिंग के हिसाब से ये गोड़ा बिल्कुल बनता है तीन और चार नमबर का ट्राक बहुत अच्छा जा रहा है और ब्लिंकर आउन कर रहे है बाकी मुझे सारे गोड़े बिल्कुल नहीं पसंद आ रहे है और ये तीन नमबर सब के साथ भागा हुआ है अगर आप देखोगे 107 में 9 नमबर 3 लगा था लेकिन ये गोड़ा मुझे नहीं समझ में है इस बार बाकी रेस से कुछ भी होने को हो सकता है बाकी देखते हैं और ये 8 नमबर 107 रेस में 4 लगा था तो उस दिन जो हुआ था उस दिन तीन नमबर पर बहुत बेटिंग हुई थी जब ये 107 नमबर रेस हुई थी इमरान खान के नीचे बहुत प्लेस लगी थी इच्वे लगा था लेकिन गोड़ा पांच बा हो गया तो अभी हैंडिकेपिंग के हिसाब से तीन नमबर सबसे बेटर है अभी इस फिल्ड में बाकी रेस कुछ भी हो जाए मेरे इसाब से तीन और चार के बीच में रेस होना चाहिए अगर आप हैंडिकेपिंग इसाब से जा रहे हो तो तीन को इन प्लेस केलना बनता है लेकिन चार को हम छोड़ नहीं सकते क्योंकि अभी इक्विमेंट्स चेंज हो रहे हैं और ट्राक बहुत ही अच्छा जा रहा है तो मेरे इसाब से तीन और चार में रेस होनी चाहिए लेकिन क्लास फाइब रेस से थोड़ा सा संबल कर अफ्षेड हो जाता है यह रेस तो फर्स चैस है होस्ट नुबर थ्री एन वरलन जोकी क्रितिश भागत फॉर इन प्लेस और दूसरा गोड़ा है होस्ट नुबर फोर जस्टी लेजन्ट जोकी एन अरविंद कुमार फॉर प्लेस अगर अब जोड़ी भी बना सकते हो तो बैटर है मेरे सबसे इन ही दोनों के बीच में रेस होनी चाहिए बाकी क्लास प्लेस थोड़ा संबल कर खेलना अफ्षेड होने के चांस से बहुत ज्यादा होते है यह आपर क्योंकि कोई कहीं से निकल आएगा तो पुरा बैंड बजा देगा रेस की तो ध्यान से केलना तीन और चार मुझे पसंद दोनों अब बात करते हैं सेकेंड रेस दा मांडिया स्टेक्स 1400 मीटर रेस से हैंडिकेपर होस सेट है 2245 क्लास पूर की दो बजे यहाँ पर दस गोड़े है मुझे सिंगिली गोड़ा पसंद है होस्ट नमबर वान इंपियाना जोकी शियो मेश देखो हाई एस्टेटेट गोड़ा है इस फिल्ड में मारने वाला तो कोई दिखनी रहा है मगर अगर कोई मारेगा इसको तो यह तीन नमबर डवल स्कॉची मारेगा लाश्ट टeamप नेजिया के पिछे Tail लगा है अच्छी dbred है नेजिया तो उसी के साथ यह थर लगा है तो एक को मारेगा तो तीन ही मारेगा लेकिन मुझे निलेगता कि एक को कोई पकड़ सकता है अगर फ्रेंट बाग गया तो कुछ क्यच्च नहीं करेगा इसको क्योंकि लास्ट टाइम तो बन नहीं रहा था मैंने लास्ट टाइम ये रिदा नहीं दिया था और रिदा जीता था लेकिन उस दिन उस फिल्ड में ये बनता नहीं था तो उसी के लिए हारा था लेकिन इस फ फिकर लोगा सारे गोड़ों के लिए क्योंकि फिल्ड के इसाब से बाकी गोड़ों से एक नंबर सबसे बेटर है तो सिंगिली गोड़ा लेकर चलूंगा अब रेस अपने हिसाब से होता रहे सेकंड रेस होस नुबर वान इंपिया ना जोकि शिव मेंस पॉर इन प्लेस में भी फेवरेट खुलेगा जीतना चाहिए मेरे सबसे दो ढ़ाई का भाव में होना चाहिए अगर फेवरेट भी खुलता है तो फिर भी जीतना चाहिए क्योंकि फिल्ड बहुत उइक है इसके ल यहां पर मेरी चैसे होस नुबर एट सी इगल जोकि एस जर्वान फोर इंप्रेस ट्राक तो बहुत अच्छा जा रहा है बिल्कुल जीतना चाहिए सी लायन का भाई है यह तो बिल्कुल बनता भी है बाकि दूसरा गोड़ा तो मुझे नहीं समझ में आ रहा है लेकिन मेड सिंगिली गोड़ा लेके चलते हैं होस नुबर एट सी इगल जोकि एस जर्वान फोर रिंप्रेस अब बात करते हैं फोर्त रेस दर स्टिवार्ड्स कप 1400 मिटर एस है है हेंडीकेप और होस हेटर 60-25 क्लास 2 की तीन बजे यहां पर 13 होस हैं मुझे यहां पर भी दो गोड़े पसंद है एक होस नुबर 10 अमरेली जोकी पीट्रेवर लास्टेम यह गोड़ा मैंने बताया था कि यार आट्टी मीं सिगनिश्या के साथ दोड़ा था और आट्टी मीं सिगनिश्या हैंडीकेप में 10 नंबर से बेटर हो गया था उसी के लिए गोड़ा उस दिन जीता नहीं था और आट्टी मीं सिगनिश्या जीत गया था अभी यह गोड़ा जीतना चाहिए अब पिट जाए तो कुछ अलग बात होगी मारेगा लेकिन देखेंगे क्या होता है मुझे 10 और 13 दोनों पसंद है क्योंकि यह गोड़ा भी वेट का अडवांटेज है ट्रेवर बैठा है और ट्राक बहुत अच्छा जा रहे है बिल्कु जीतना चाहिए बस डाउट थोड़ा सा डर मुझे तेरा नंबर का है प्लेस बेंड़ जुआ है मतलब 60 किलो से 50.5 बिल्कुल यार मारेगा तो यहीं मारेगा इसको दस नंबर को मारेगा तो तेरा नंबर ही मारेगा बाकी मुझे सिविक चिक पसंद नहीं आ सकता है लेकिन मैं मैं दो घोड़े कंसिडर करूंगा होस्ट नंबर 10 आम रेली जोकी पी ट्रेबर प नंबर होती है थर्टीन नंबर प्लेस बेंडम लास्टेम क्रिस्टोफल अभी तो मुझे जो घोड़े पसंद आ रहे हैं तो अभी के जो घोड़े हैं वो क्रिस्टोफल सबसे बैटर है तो उस फील का भागा हुआ है और सेकंड थार्ट पोजिशन में बैट गया तो उड इत रेवर पर रुट्ट प्लेस और दूसरा गोड़ा होस नंबर थर्टीन प्लेस वेंडम जोके अक्षयकमार प्लेस कि अब बात करते हैं फिप्त रेज दस्टार सुप्रीम प्लेट 600 मेटर रेज से होस एटट शिक्टी टू एट सरी 40 टू शिक्टी वेब क्लास्टि एक को यहां पर नौ गोड़े हैं लेकिन थोड़ा सा मार्जिन से हार गया अभी अक्षेकुमार को बिठा है और बहुत लोगों का मानना था ऍलабат मंते हैं कि अक्षेकुमार को क्यों ट्रेवर तो बेटर जोकी है लेकिन यह पोदाना जब डाइंजन दिया जाता है तो जोकी का वेट को देखना पड़ता है क्योंकि ट्रेवर का वेट है 52 अभी कुछ दिन पहले तो अक्षय कुमार का 50 था अभी 51 लिखा है तो उसी साफ से इसको वेट का एडवांटेज चेंज करने के लिए जोकी चेंज़ेस होता है और सुलेमान का बहुत प उसका एक तीसरा जोकी है स्रेय शिंग उसको बिठा देता है तो यह टैक्टिक है लेकिन यह गोड़ा बनता ले है लेकिन इसको मानने के लिए गोड़ा वेठा है वो है निकोलीना यह गोड़ा अगर आप देखोगे इस गोड़े ने सालेंटो को बीट किया है किसे टाइम मतलब सालेंटों को बीट करना भी बात है वह गोड़ा बहुत सूपरियर है तो उसको इसने मारा हुआ है और लास्ट टाइम स्लो आउड निकला था लेकिन लास्टन बहुत अच्छा था और गोड़ा बहुत पीछे से मतलब पांचवा लगा है मतलब ज्यादा डिस्टांस से पांचवा लगा है तो अभी यही जोगी जी गीरीस गेट प्रैक्टिसर देके आ रहा है जोड़ा को एडवंटेज जी गेट प्रैक्टिसर दे हरा है। सेम जोकी और सेम जोकी रैड कर रहा है और आपने देखा होगा प्रसन्न कुमार और आरगीरी माइटी जू को अफसेट किये थे 20-20 के भाव में तो ये घोड़ा कल अफसेट कर सकता है और दूसरा रीजिन इसको दिखाता हूं अगर आप देखोगे 11 रेस में नीकोली ना फे भाव होगा मुझे पता है या 10-20 का भाव होगा लेकिन इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि अगर उसी के सामने फेवरेट में आउट होया और उस दिन जौकी सेस्टेंड रहा था एहसान कुरेशी याद होगा आपको तो उसी दिन उसकी बेड रैडिंग की वज़े से एहसान क को इसी आउट हो गया था तो इसको एग्नोर करना बेवकुपी होगी तो मेरा मानना है इन्हीं दोनों के बीज में रेस होनी चाहिए बाकी एक और घोड़ा भी है जो थोड़ा सा समझ में आ रहा है ये रूलिंग गॉडएस अफसेट करने के लिए लेकिन मैं इसको कंसिड नुबर 8 सेलवर केनन और निकोलीना क्योंकि निकोलीना का लास्टन बहुत इंप्रेसिबली था बिल्कुल बनता है ये घोड़ा इगनोर नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर उसी के सामने घोड़ा फेवरेट था तो कल बीट कर दे सकता है तो जोड़ी बनाएके खेलते हैं क्योंकि 6 नम्मर का भाव आउटस्टेंडिंग से भी बेटर होगा क्योंकि मुझे लगता है कि दस बिस का भाव होगा हंड़ेट पर्शेंट तो अगर हम आठ को पांच आर केलते हैं तो बिल्कुल 2000 तो दिखाना बनता है अब आए ना आए लेकिन मज़ा जरूर आएगा अगर जीत जाता है तो क्योंकि उसी के सामने फेवरेट था तो यह ध्यान रखने वाली बात होगी कि जिसने मारा है उसी के सामने गोड़ा फेवरेट ही था और वेट का अडवंटेज पूरा चेंज तो फर्स्ट चोईस है हॉस्ट नूबर इट सिल्वर केनन जक्य अक्षे कुमार और विन प्लेस और थोड़ा सा कुई नहीं मार दो जातो जीतेगा तो पुरा मजा आज जाएगा और अगर हार गया तो आट नूबर ही जीतेगा तो जोड़ी बना के विन खेलते हैं चलो ब नहीं नहीं दोनों कोई रेस में लेके चलोंगा फास्ट चैस हॉस्ट नूबर इट सिल्वर केनन जोकि अक्षे कुमार और दूसरा गोड़ा हॉस्ट नूबर सिक्स निकोलीना जोकि आर गीरीस क्योंकि बनता भी है यार मिलकुल क्योंकि लास्ट टाइम गेट से स्लो निक सिफ स्टेक्स ग्रेड वान सौला समटे की रेस है तर्म रेस है त्री एर ओल्ड ओनली चार बजे बड़ी रेस है थर्टीन होर्सेस है मेरे मुझे जो लगता है जमारी फेवरेट खुलेगा लेकिन मैं नहीं खेलने वाला जमारी को क्योंकि लास्ट टाइम अंसर्ड हुआ था उसके सूज निकल गए थे और मुझे रन भी नहीं पसंद था क्योंकि यार घोड़ा जिस तरह लग रहा था जो क्लास दिखाई द बिल्कुल बनता था उस दिन लेकिन वह रन नहीं दिखा उसका और आप अगर ट्रेनर का इंटरव्यू भी सुनोंके तो बेरी डिसी वह रन था कि उस तरह गयल आप नहीं लिया मतलब जम भी उसी तरह नहीं लिया कि यार बहुत जिस तरह से वह घोड़ा पेड़क में दि खुड़ो इसको मैं दो गोड़े कंसिडर करूंगा एक होस्ट नुमबर सेवन मेरोपी वेल ब्रेड होस्ट लास्ट रन कें इग्नॉर अब इसका लास्ट रन इग्नॉर करो बहुत ही स्मॉल मार्जिन से इन दे लाइट के सामने हार गया था अब टंक स्ट्राप ऑन कर रह आए क्यार घुड़ा मतलब रेडी है कि बाकी जीतेगा नहीं जीतेगा तो अलग बात हो कि लेकिन ट्राक आउटस्टेंडिंग ट्राक वर्क है अगर चला देगा अक्षे कुमार तो बीट कर देगा सबको लास्ट न बहुत इंप्रेसिवल था इंदेलाइट के सामने उस लेकिन इस बार यह गोड़ा बनता है बिलकुत जीतना चाहिए और यह गोड़ा और पसंद है एक होस्ट नमबर एट एनरे डवल पावर लास्टेंग में बहुत अच्छा दिख रहा था लेकिन गोड़ा सेडल स्लिप वहा और चौहान की नीचे नहीं आया था बहुत यह गोड़ा लास्टेंग में सूपरियर दिख रहा था मुझे लगा गोड़ा आ जाएगा लेकिन पता नहीं था कि यह सेडल स्लिप वहा है तो बिलकुल बनता है यह गोड़ा प्लेस खेलो अगर साथ नमबर का अच्छा भाव मिलता है इच्वे तो इच्वे ही केलो साथ नमबर को आठ नमबर को इगनोर करो लेकिन अगर साथ नमबर बहुत ज्यादा होट फेवरेट खुलता है तो आठ नमबर को थोड़ा सा प्लेस खेलो क्योंकि यह गोड़ा मुझे लास्ट टेम बहुत ही का मतलब पैड़क में बहुत अच्छा दिख रहा था मुझे लगा अब बात करते हैं सेवन्त रेस लास्ट ट्रिजर गल प्लेए डिविजन वान ग्यारा सुमिटे रेस से मेड़न हुक्सर त्रीरड ओलन ली और थर्टी कोई है यहाँ पर दस गोड़े हैं सिकिंग दा स्टार होस्ट नुमर सेवन पी ट्रेवर लास्ट टैम बहुत थी क्लोश नेक से हारा था मिस माया के सामने उस दिन मिस माया बनता था और वही जीता मैं मिस माया ही किरा था लेकिन रन तो बहुत अच्छा था लेकिन ध्यान रखना यह 400 किलो के नीचे का जीत गया लेकिन मैं जो खेलूंगा हॉस नुबर टू क्लिफर्ट जोकी एज़र वन लास्ट रंड कैन इग्नोर क्योंकि बहुत बारिश हो रही थी तो ब्यू ठीक नहीं था मुझे लगा ऐसा इस बार यह गोड़ा की इच्वे खेलो जीतना चाहिए मेरे साफ से फ्रंट रंडर है लास्ट टेम फ्रंट इंगल के भागा था बस मुझे लगा क्या ब्यू के वज़े से गोड़ा नहीं आप जीत पाया था तो इस बार इच्वे ख पर होसाइटेट फोटी टू सिस्टी पैप क्लास त्री की फांच बजे यहां पर ग्यारा गोड़े हैं कि यहां पर मेरी चौह से होस्ट नुबर सिक्स इन माई लॉब जोकी ववानी सिंग पर उन प्लेस लास्ट टाइम यह रेपीडस के पीछे भागा था रेपीडस के प में 7 लेंग्ग से उत्रे जीता हुआ है तो अभी बिल्कुल जीतना चाहिए शी प्लिस मिले तो प्लिस के लो बहुत अच्छा गोड़ा बिल्कुल प्लिस बनता है इस फियल में लेकिन भाव होना चाहिए ऐसा हुनी कि फेवरेट मत केलना सुरश चिंतामणी के फेवरेट नहीं जितते हैं अगर इवन मनी असी पैसा नबे पैसा है और पांच-छे रुपए विन है तो बिल्कुल जोड़ी विश्यूए खेलो गोड़ा बिल्कुल बोड़ पर होना चाहिए बागी ग्रेस से कई होप कल आपका दिन अच्छा जाए आप प्रॉफिट में रहें देख के खेले समय के खेलिए जहां आपको समझ में आ रहे हो और भी बैठ कीजिए से बैट तो आज के लिए तना ही चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए आपको वीडियो कैसे ले रहे कमेंड में बता हैं फिर मिलते हैं मैसूर की रेश में आज के लिए तना ही गुट नाइट गुट बाई